साहस का दूसरा नाम शौरे का प्रतीक कर्तव्य परायनता का जीवंत प्रमान मैं जारखंड जगवार राज्य के नकसल विरोधी अभियान का अग्रणी जारखंड पुलिस के नकसल विरोधी अभियान के लिए बना कमांडो दल मेरा जन्म 2008 में हुआ मुझे कई उच्चा दिकारियों ने सवारा और मैं धीरे धीरे बड़ा हुआ अपने छेत्र में पारंगत होने के लिए मेरे जवानों को देश के अलग-अलग राष्टिय संस्थानों में भेजा गया मेरे कमांडो उसको अलग-अलग प्रशीक्षन दी गई पूरे जारखन पुलिस में सबसे अच्छे शारीरिक और मानसिक तोर पर मौजूद अच्छे ऑफिसरों और जवानों को मेरे बल के लिए चुना गया विगत वर्ष में हमारे अच्छे सामिर्क नेत्रितु, कुशल प्रशिक्षन और उच्छ मनोबल के कारण नकसलियों को मोहतोड जवाब देने में हमने भारी सफलता भी पाई है बढ़ते समय के साथ अच्छे प्रशिक्षन रख रखाओ और उच्छ नेत्रितु के कारण अब हम एक प्रभावी बल के रूप में जाने जाते हैं बल के कठन से अब तक हर नेत्रितु के कारेकाल के प्रतेक पदाधिकारी कर्मी ने अपनी मेहनत से इस बल को मजबूत बनाया है परंतु विगत कुछ समय में जारखन जगवार बल का रूपांतरन करने में कई सराहनिय कदम उठाए गए हैं पांच स्थाई बैरक एवं कई पोटा हट का निर्मान नई बिल्डिंग के उपर 100 किलो वाट के सोलर प्लांट की स्थापना जिससे जेजे परिसर में बिजली आपूर्ती एवं अक्षय उर्जा का स्रोत बना रहे CPC कैंटीन की स्थापना जिससे जवानों और उनके परिवार वालों को सामान भारी रियायत के साथ क्रिफायती दर पर दिया जा सके Assault Tower 1 बिल्डिंग में Medical Store पुलिस विभाग से संबंधित एवं अन्य रोचक किताबों के साथ पुस्त काले की स्थापना पैसे की निकास्ती के लिए SBI, ATM और Extension Counter की स्थापना शारीरिक प्रशिक्षन के लिए Assault Tower 1 बिल्डिंग में जवानों के लिए नए जिम का निर्मान कराया गया शुद पे जल हे तू एक घंटे में 2000 लीटर पानी शुद्धिकरण की छमता वाले आरो प्लांट की स्थापना जल की उपलब्ध ता हे तू पहले 5 और अब 25 डीप बोरिंग का निर्मान, पुराने और जरजर बिल्डिंग, बैरेक की मरमत और सुंदरी करण, कैफेटेरिया जिसमें हर तरह के लजीज व्यंजन उपलब्ध, फैमिली क्वाटर, कॉम्पलेक्स जहां अधिकारी, जवान और सेवकों के वो परिवार के साथ रहने की सुविधा है, पुलिस उपाग धिक्षकों के लिए 4 फ्लैट और एसॉल्ट कमांडर के लिए हॉस्टल बनाया गया है, दस डॉग स्कॉड के लिए डॉग कैनल बनाया गया, फाइरिंग बट छेतर के लिए 29 एकड 20 डिसमल जमी जमीन का अधिग्राण एवं कटीले वायर से घेराओ किया गया, आठ एकड जमीन का अधिग्राण जिसमें 4 लेन एप्रोच रोड जो रिंग रोड से सीधे कनेक्ट होगा का निर्मान किया जाना, पुराने जीयो मेस के पास मेलेनियम ठिंक पार्क जिसमें लाइट के साथ पानी का फववारा और ओपन एर थियाटर निर्माना धीन, कैमपस में प्रवेश निकासी हेतू, गेट नमबर 2 निर्माना धीन, कैम परिसर के अंदर जीयो मेस से अबस्टेकल कोर्स के साथ गेट नमबर 2 तक सड़क का निर्मान, साथी ड्रेनेज की सुविधा जिससे सड पानी का फैराव ना हो सके, जियो मेस से मंदिर तक के लिए PCC पत का निर्मान, विभिन प्रकार के व्रिक्षों का व्रिक्षार ओपन, जैसे बर्गद, कल्प व्रिक्ष, चंदन, रुद्राक्ष, पीपल, पाकर, गूलर, इत्यादी, जिनकी संख्या एक लाक से भी ज्या बचाने के लिए वहन शेट का निर्मान, वहनों के साफ सफाई करने हेतू, कार वाशिंग सेंटर का निर्मान, बार्बर शॉप, धोबी और मोची की दुकान का निर्मान किया गया, परिसर में 132 शौचाले, 54 स्नान घर, 124 यूरिनल, बारह जल मिनार, प्रशिक्षन एलाक को पानी और कीचड से बचाने के लिए 400 मीटर का बड़ा नाला एवं 5 सेप्टिक टैंक का निर्मान हो रहा है, प्रशास्निक भवन का भव्य रूप से नवीनी करन, परिसर में गेट नंबर 1 से 2 तक परेड मैदान एवं अन्य जगहों पर 100 डबल आम सोलर स्ट्रीट लाइ जियो मेस का भव्य रूप से नवीनी करन, कैम परिसर में बोटिंग की भी सुविधा उपलब्ध है, हम नित नए कदम उठाते रहेंगे और नक्सल विरोधी अभियान में कड़ी मेहनत कर नई उपलब्धियां हासिल करते रहेंगे, हमारे धे जीती लक्ष को हासिल करने के लिए हर संभव प्रयास करते रहेंगे, मैं जारखन जगवार अपने जीवन का छण छण तिरंगे पे वार देता हूं, मादरे वतन की एक शबत पर सारी उम्र गोजार देता हूं, जय हिंद! करते हैं, करते हैं जारे वार देता हैं, इंद!